ये आलू हमारी खाने के लिए ही नहीं, हमारी स्किन को चमकाने के लिए भी बहुत कारगर है। यकीन मानिए ये आलू क्या कर सकता है, चलिए देखते हैं। हमारे फेस के लिए तो ये अमेजिंग रिजल्ट देने वाला है। बहुत ही अमेजिंग आपको रिजल्ट मिलेगा। जो भी हल्के हल्के दाग धब्बे हो गए, जो स्किन डल हो गई है, चमक खो सी गई है, सब वापस लानी है तो ये DIY आपको यूज ही करना है। चलिए वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक रिक्वेस्ट जरूर करूंगी कि जब भी आप इस चैनल पर नए आए हैं तो इसे सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल न जाएं। आलू हमारे चेहरे पर टाइटनिंग देता है, आलू हमारे चेहरे पर ब्राइटनिंग देता है और जो स्किन हमारी डल सी हो गई है उसमें निखार लाता है। सबसे पहले एक आलू लेंगे, आलू को हम छीलेंगे। छीलने के बाद हम उसे कद्दूकस करेंगे, जैसे किसनी से कद्दूकस करते ना, बस उसी तरीके से। एक छोटा सा आलू क्या कमाल कर सकता है, बहुत ही अमेजिंग लगेगा। क्योंकि आलू हर घर में होता है तो सभी इस DIY remedy को यूज़ भी कर सकते हो। आलू को मैंने कद्दूकस कर लिया है। एक कपड़े के ऊपर इस पूरी पेस्ट को रखते हैं और इसका पूरा जो जूस है, जो सिरप इसका है, वो निकाल लेते हैं। जो आप कपड़ा यूज़ कर रहे हैं वो साफ हो, सूती हो, तो ज़्यादा से ज़्यादा वो रसा निकलेगा। इसे पूरी तरीके से दबा के इसका पल्प अलग कर दीजिए और रसा जो है इसको अलग कर दीजिए। अब ये जो रसा है इसे हमें कवर करके 15 मिनट के लिए अलग रख देना होगा। जो आलू का ये घिसा हुआ पल्प है उसे हमें कटोरी में डालना है। इसमें डालना है हमें थोड़ा सा दूध। सबसे पहले चेहरे पर इससे आप साफ करेंगे ये आलू और दूध, थोड़ा सा डाल दीजिए नींबू का रस। तो क्लीन करने के लिए पहले चेहरे पर इसे घिस दीजिए। बस इसे उठाइए धीरे धीरे चेहरे पर, हाथों पर, जहां भी आपको यूज़ करना है अच्छे से, गर्दन पर, कोहनी पे आप इसे अच्छे से घिसिए जिससे वो पूरा पहले क्लीन हो जाए। उसके बाद आपको क्या करना होगा, बस थपथपाकर फेस को साफ कर देना है। अब चलते हैं उस लिक्विड वाले पानी पर जो आलू का जूस है। आप देखेंगे 15 मिनट के अंदर जूस ऊपर पूरा पानी की तरह हो गया है, नीचे जो स्टार्च है वो बिल्कुल जम सा गया है, बिल्कुल चिपक सा गया है। इसमें जो कसाव है ना, वही कसाव आपके चेहरे पर लाएगा। जो रिंकल्स, फाइन लाइंस, पतली पतली झुर्रियाँ जिससे हमारी एज थोड़ी बड़ी लगने लगती है, ये सारी प्रॉब्लम को यही स्टार्च हमारा ख़त्म कर देगा। तो पहले हम स्टार्च को ले लेते हैं, इसमें डालते हैं थोड़ा और बढ़िया रिजल्ट लाने के लिए चावल का आटा। 1 से 2 चम्मच आप चावल का आटा डाल सकते हैं। आधा चम्मच डाल दीजिए इसमें शहद। शहद भी हमारी स्किन पर चमक लाएगा।
थोड़ा सा डाल दीजिए नींबू का रस। इन सबको मिक्स कीजिए। मिक्स करते टाइम आपको लगेगा कि थोड़ा सा इसमें कुछ डालना पड़ेगा इसका सही कंसिस्टेंसी बनाने के लिए, तो वही आलू का जूस इसमें यूज़ करते जाइए। नींबू चाहें तो आप हटा सकते हैं अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है, पर क्योंकि ये आलू और नींबू मिलकर ब्लीच का भी काम करता है, जो पतले पतले रोए होते हैं ना फेस पर, वो भी बिल्कुल गोल्डन कलर के हो जाएंगे अगर आप हफ्ते में एक आध बार इसे यूज़ करते रहेंगे तो। धीरे धीरे इसमें सब चीज़ें मिक्स करते जाइए और एक पतला सा ऐसा घोल बनाइए कि अच्छे से आपके फेस पर लग जाए। स्टेप बाय स्टेप यूज़ करेंगे DIY, कम से कम आपको 20 से 25 मिनट लगेंगे। तो जब आप देखें कि आप फ्री हैं, आपको कोई काम नहीं है, किसी से बात नहीं करनी है, तभी आप इनको यूज़ कीजिए। क्योंकि ये जो पैक लगाएंगे, जो स्टार्च वाला जो पैक लगाने वाले हैं, उससे चेहरे पर कसाव आएगा। अगर आप बात करेंगे तो उसमें आपने पैक लगाया है वो क्रैक हो जाएगा। तो इसे आप लगा लीजिए और बहुत अच्छे से निश्चिंत होकर आंखें बंद करके लेट जाइए। जब ये अच्छे से ड्राई हो जाए, अब इसी आलू के पानी के छींटे मारते हुए धीरे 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 उस पूरी जो आपने फेस पर जो लगा लिया है पैक, उसे धीरे धीरे हटाते जाइए। जिससे क्या होगा, वो जो रोए हैं वो भी गोल्डन कलर के होंगे, जो एक्स्ट्रा मोटे रोए हैं वो इससे हट जाएंगे और चेहरे पर जो निखार आएगा बहुत ही अमेजिंग आएगा। मतलब आप पार्लर जाइए, आपका हक बनता है, लेकिन कभी आप इमरजेंसी में, कभी आपको लगता है नहीं जा पा रहे या कोई ऐसी प्रॉब्लम है तो वहाँ पर बहुत सारे पैसे खर्च करके देख लिए, कोई रिजल्ट नहीं मिला, तब आपको छोटी-छोटी ये DIY ज़रूर यूज़ करनी चाहिए। हो सकता है आपकी स्किन पर ये जादू ला दे। आपको इसे हफ्ते में 1 से 2 बार ज़रूर यूज़ करना है। बहुत ही अच्छा फील करेंगे आप। इसे यूज़ कीजिए और अपना कमेंट मुझे ज़रूर करके बताइए कैसी लगी आपको ये DIY remedy.
तो बच्चों, वीडियो पसंद आए लाइक ज़रूर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। इस चैनल पर अगर नए आए हैं सब्सक्राइब करने की कंजूसी बिल्कुल ना करें।